नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Competition Community में और संग्राम सीरीज के तहत हम फिर से आप सभी के लिए लेकर आ चुके हैं छत्तीसगढ़ Geography का यह टॉपिक। और यह जो टॉपिक है वो सेंसस यानी कि जनसंख्या वाले पार्ट से संबंधित है, जनगणना से संबंधित है। प्रश्न पूछा जा रहा है छत्तीसगढ़ में जनसंख्या वृद्धि की प्रवृत्ति, उसके कारण और प्रतिफल की विवेचना करें। आपको इस टॉपिक में ना एक चीज जो है वो परेशान कर सकती है और मैं जो चीज बताने वाला हूं वो फिर उसको पढ़ने के बाद, उसको समझने के बाद आपको लगेगा ओ my God इतना आसान और ऐसे क्वेश्चंस इतने बड़े रूप में दिया जा रहा है। देखिए क्वेश्चन जब आता है आपका सेंसस वाले पार्ट से, पॉपुलेशन वाले पार्ट से, तो दो तीन चीजों को आपको ध्यान देना है। पैटर्न क्या क्या चीज होता है इसको आप विशेष रूप से ध्यान दीजिए, क्योंकि हम पढ़ वही रहे ना, क्वेश्चन क्या है क्या नहीं एंड ऑल, उसकी चर्चा बाद में करेंगे। क्वेश्चन किस टाइप से आ रहे हैं इसकी चर्चा हम पहले कर लेते हैं, ठीक है। आइए, सो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं यहां पर आप लोगों को बताना चाहूं तो भाई जनसंख्या वाले पार्ट से या जनगणना वाले पार्ट से, जनगणना, पॉपुलेशन या फिर सेंसस, दो तीन चीजें इसमें जो हैं वो एकदम ज्यादा आपको कॉमन याद रखना है। देखिए क्वेश्चन वहां से बनेंगे ये तो तय है, लेकिन कैसे हम उसको रेक्टिफाई कर पाए ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो यहां से अगर मैं बात करूं तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने क्या बोला, पॉपुलेशन, और एक हमने बता दिया सेंसस, ये दो चीज। इसमें जो सीधा सीधा जो है वो डेटा तो पहले आप लोग याद रख लेना। डेटा कौन सा डेटा याद रखना है आपको, आर्थिक सर्वेक्षण, इकोनॉमी सर्वे, किसका सर, छत्तीसगढ़ का। कौन सा सर, 2023-24 फॉर this year. यदि आप अगले वर्ष की तैयारी कर रहे हैं प्रीलिम्स में यही काम आने वाला है। उसके बाद जब आपका Mains होगा तो जनरली फरवरी में आ जाता है, तब जब डेटा चेंज होगा तब आप करिएगा। फिलहाल आपके दिमाग में आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के ये डेटा आपके पास रेडी होने चाहिए। जैसे पूछ दिया सर्वाधिक आपका जनसंख्या वृद्धि वाला जो जिला है पिछले वर्ष की तुलना में 2011 से लेके जो अभी सॉरी 2000 आपका 1 से 11 के बीच में क्यों सा हुआ, क्योंकि आपके जो डेटा है वो सेंसस जो है वो 2011 वाले ही हैं, यानी कि सेंसस आपको 2011 को ही देखना है। हाँ, यहां पर एक चीज और एड ऑन कर सकते हैं इसमें, इन्होंने 2023-24 के लिए संभावित, यानी ये संभावित ये इन्होंने बताया है, ये भारत सरकार का डेटा नहीं बेटा, मैं फिर से बोल दूं, इन्होंने अपने से पता नहीं कहां से क्या किया, I don't know, but छत्तीसगढ़ के आर्थिक सर्वेक्षण में 23 का इन्होंने संभावित दे रखा है, आप उसको भी आप देख सकते हैं। रीजन is that क्योंकि 23-24 के अकॉर्डिंग वो डायरेक्टली क्वेश्चन कई बार आपको पूछा है, तो सीधा सीधा वो ऐसे पूछेगा, वहां से टॉपिक निकालेगा और बोलेगा कि बताओ इसके अकॉर्डिंग ये कौन सा है करके, तो वो डेटा आपको देखना पड़ेगा। छोटे क्वेश्चन के लिए आपके लिए रेडी हो जाएगा, साथ ही साथ बड़े क्वेश्चन में कुछ जगह आप इसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं।
ये एक पार्ट होगा। दूसरा जो इसका पार्ट होगा, पहला पार्ट मैंने यहां पर बता दिया। सेकंड जो इसका पार्ट होगा वो आपका संबंधित होगा, सेकंड यहां पर ले लेता हूं। सेकंड जो पार्ट होगा वो आपको इंडियन ज्योग्राफी के कंटेंट से रेडी रखना है। बोले सर कैसे? बेटा ये क्वेश्चन डायरेक्टली वहीं से आया है। जी हाँ, चलिए पहले लाइन को छोड़ देते हैं, जनसंख्या वृद्धि की प्रवृत्ति छत्तीस, इसको छोड़ दो, है ना, छत्तीसगढ़ छोड़ दो। जनसंख्या वृद्धि की प्रवृत्ति कैसे बढ़ा कैसे कम हुआ ये आपको बताना है, बढ़ रहा है कम हो रहा है, कारण रीजन क्या क्या थे, प्रतिफल परिणाम क्या क्या हुए। एक चीज बताओ मुझे, अगर भूख लगेगा तो मैं खाना खाऊंगा। अब ऐसे बोल दूं कि छत्तीसगढ़ के लोगों को भूख लगने के कारण और उसके निदान आप बताएं। अरे भाई छत्तीसगढ़ के लोगों को भूख लगने का कारण बोले, चाहे भारत के लोगों को। कई बार बच्चे ना अपने दिमाग में वैसे ही सेट कर लेते हैं, अरे नहीं सर ये तो छत्तीसगढ़ का मतलब बिल्कुल अलग होगा, इसका आंसर तो एकदम अलग होगा। अरे क्यों अलग होगा भाई, आपको सोचना तो वहीं पे है ना, आपका थिंकिंग वहीं पे जाके खत्म हो जाती है। ठीक है, जैसे हमने पहाड़ के बारे में देखा भाई, हमने आ, हमने केशकाल पढ़ा, हमने मैकाल पढ़ा, हमने जो है शिशुपाल, ठीक है ओके, क्योंकि ये छत्तीसगढ़ में है तो आपको छत्तीसगढ़ के संदर्भ में और उन चीजों को आपको बताना पड़ेगा। या क्वेश्चन आता है छत्तीसगढ़ में स्थापित सीमेंट उद्योग, तो यस आपको छत्तीसगढ़ के ही सीमेंट उद्योगों को पढ़ाना पड़ेगा या बताना पड़ेगा। तो 90, 95, 99% कंटेंट प्योरली गोस टू या प्योरली बेस्ड है आपका छत्तीसगढ़ पे। लेकिन यदि क्वेश्चन आ जाए कि छत्तीसगढ़ के सीमेंट उद्योग के विकास के लिए क्या-क्या जो कारण है वो जिम्मेदार थे, या लौह उद्योग के विकास, जैसे मैंने उस दिन पढ़ाया था आप लोगों को छत्तीसगढ़ में विकास, औद्योगिक विकास, उसके लिए जो रीजन थे, कौन-कौन से रीजन औद्योगिक विकास के थे और कौन-कौन से कारण थे जो यहां पर नहीं हो पाए या जो चैलेंजेस हैं, इसको आप राष्ट्रीय स्तर पर भी लिख सकते हैं, बस कुछ-कुछ चीजों को आपको चेंज करनी होगी। मैंने ओवरऑल पढ़ाया था, वो सीमेंट का आता है तो भी आप लिखें, वो लोहा का आता है तो भी आप लिखें, क्योंकि कारण तो वही होंगे ना भाई। सीमेंट उद्योग के विकास में अगर कहीं पे आ, आ, मैं यूं कहूं कि पावर अगर हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप यह भी तो कहेंगे ना कि लौह उद्योग के लिए पावर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मैंने जो बताया था, ट्रांसपोर्टेशन यदि यहां पर इंपॉर्टेंट है तो ट्रांसपोर्टेशन वहां पर भी इंपॉर्टेंट होगा। राष्ट्रीय जो सॉरी जो राज्य की जो नीति है वो वहां पर इंपॉर्टेंट है, वो भी यहां पर इंपॉर्टेंट होगी, सेम चीज है। तो समझना आपको यह है कि भाई वो एक्चुअली डिमांड क्या करना चाह रहा है। हमने हमेशा जो एग्जांपल आपको दिया है वो कुकिंग वाला एग्जांपल दिया है, पनीर से रिलेटेड वो डिश के डिमांड करता है, चटपटा आइटम वो मांगता है, तो भाई आप चाहे पनीर का ये बनाए, पनीर आप तवा बनाए, पनीर भुर्जी बनाए, पनीर वो, हाँ डिपेंड करता है कि वो किसा हुआ पनीर मांग रहा है या सादा आपको प्योर पनीर का टुकड़ा वाला पनीर मांग रहा है, क्या मांग रहा है कि मीठे में मांग रहा है, ये डिपेंड करता है। अगर वो चटपटा आइटम है मतलब आप सारी ग्रेवी को लगभग इधर उधर करके आप उसको बना सकते हैं। तो क्वेश्चन की डिमांड क्या है ये आपको पता होनी चाहिए। यहां पर भी ये सीधा सीधा जो डिमांड था वो मैं देखिए बोले कि अब सर बोले कि सर यदि आप ऐसा था तो सर डायरेक्टली आपको कोई ऐसा टॉपिक लेकर आना था जो छत्तीसगढ़ पर बेस्ड हो, तो मैंने बता दिया बेटा ये देखो यहां पर मैं पढ़ाने नहीं आया हूं, मैं आपको ये बताने नहीं आया हूं कि चलो मैं आपको पूरा बता देता हूं टॉप जिले कौन से हैं, जनजातियां कौन सी, नहीं भाई वो तो आपको करना है। हम गिन के आपको कुछ ऐसी चीज यहां पर दिखाने वाले बताने वाले, जब ऐसे प्रश्न आपके समक्ष आए तो आप ब्लैंक ना हो जाएं, आपको ये नहीं लगना चाहिए कि अरे सर ये क्या आ गया हम क्या लिखें, आपको चीजें पता होनी चाहिए कि क्या करनी है और क्या लिखनी है। ठीक, चलिए आगे यहां पर देख लेते हैं। एक जो क्वेश्चन है जो इंडियन ज्योग्राफी के कॉन्टेक्स्ट से रिलेटेड होगा और तीसरा जो पार्ट होगा वो प्योरली ट्राइब होगा, जनजाति। जनजाति मतलब इसको अलग से आपको इंडियन सॉरी सीजे ज्योग्राफी में नहीं करना है, ये आप कल्चर वाला जो पार्ट आप पढ़ेंगे, कल्चर वाला जो पार्ट होगा आपका, आप यहां से इसको कवर कर सकते हैं। ठीक है, तीन आधार आपको होगा, एक सीधा डेटा वाला क्वेश्चन होगा, इंडियन ज्योग्राफी से रिलेटेड होगा, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन जैसे लिंगानुपात का प्रतिरूप यहां पर आपको पूछेगा तो आपको करना कुछ नहीं है, लिंगानुपात का डेफिनेशन उठाना, क्योंकि आप यहां पढ़ो चाहे वहां पढ़ो भाई, सीधी सी बात है। जनसंख्या घनत्व का डेफिनेशन आप यहां पढ़ो चाहे वहां पढ़ो। लिंगानुपात क्या होता है? प्रति हजार पुरुषों में महिलाओं की संख्या, the number of female for the per thousand males. ये तो लिखोगे ना भाई, चार नंबर का आएगा, प्रतिरूप आपने बताना है, पैटर्न आप तो, तो लिखना पड़ेगा ना, तो आप चाहे यहां याद रखें चाहे वहां याद रखें। फिर हां बता देना कि भैया छत्तीसगढ़ में ठीक है, हमारे यहां ज्यादा है, हमारे यहां 991 है, जबकि इंडिया लेवल पर यह 943 है। इस प्रकार से भारतीय स्तर की तुलना में या राष्ट्रीय स्तर की तुलना में हम लिंगानुपात के मामले में अधिक हैं, ज्यादा हैं। टॉप जिले में जो है नीचे आपके साउथ के जो जिले हैं, आप कोंडागांव एंड ऑल, उन सबको आप दंतेवाड़ा ऐसा बता देना आप, खत्म कहानी। समझ आ रहा है? इसका मतलब यह है कि डेटा यहां से याद रखना है, उसके कुछ चीजों को यूटिलाइज करना है, यहां से चलते हुए आपको आंसर को लिखते हुए जाना है। आइए इस क्वेश्चन की हम लोग यहां पर बात कर लेते हैं, इस प्रश्न को हम कैसे बनाएंगे। प्रश्न पूछ रहा है प्रवृत्ति, कारण और प्रतिफल, तो तीनों को पहले लिख लेते हैं। सबसे पहले है प्रवृत्ति, यानी कि पैटर्न कैसे रहा है, प्रवृत्ति की। पहला क्वेश्चन ही बोला ना कि इसका प्रवृत्ति कैसे रहा है, ट्रेंड कैसे रहा है, इसको हमको यहां पर बताना है। ट्रेंड बोलिए या पैटर्न बोलिए। अब कुछ नहीं करना है आपको यहां पर, चूंकि छत्तीसगढ़ का बोल रहा है और ये ना ही किसी, देखिए आपके लिए एक बड़ा बेनिफिट है ये, और एक आपके लिए संजीवनी भी है। एक क्वेश्चन तो पूछा था भैया 1981 के बाद से या 81 से 11 के बीच का बताओ भाई कैसा है क्या है, वो प्योर डेटाबेस क्वेश्चन था और उसको आपको लिखना पड़ता, जो डेटा था वही एग्जैक्टली लिखना पड़ता। यहां पर तो बिना डेटा के आप काम चला सकते हैं। जी हाँ, क्या करना है कुछ नहीं, देखिए नेशनल लेवल पे राष्ट्रीय स्तर पर जो पढ़ते हैं बस उसी चीज को आप डाल दीजिए, क्योंकि राष्ट्रीय स्तर को कर रहे तो छत्तीसगढ़ भी तो आएगा उसमें। तो आप बताना कि भाई पहले 1901 से लेके 1921 तक, फिर आपने बता देना है 1921 से लेके 1951 तक, फिर आपने बता देना है 1951 से लेके 1981 तक, और 1981 से लेके 2011 तक या अब तक आप ऐसा लिख देना, टिल नाउ या सो फार या अब तक ऐसा करके, या सिंपल आप कह देना 2011 अप टू 2011। ठीक, इन सब चीजों को ध्यान देते हुए अपने को आंसर करना है। अच्छा, क्या कहना है सर, 1901 से लेके 1921 तक ये जो वृद्धि रहा ये बिल्कुल कांस्टेंट रहा। कांस्टेंट का मतलब होता है सर स्थिर रहा, स्थिर वृद्धि रहा, ये स्थिर। ठीक है, कैसे और क्यों आप समझिएगा। 1900, जो आपका 21 वाला जो वर्ष होता है, मतलब 1901 से लेके 1911 तक तो जनसंख्या वृद्धि में आपको यानी कि ग्रोथ देखने को मिला। आप लिख सकते हैं कि 1901 से लेके 1911, 1901 टू 1911 तक क्या हुआ, ये ग्रोथ हुआ, ये वृद्धि हुई। किंतु 1921 में क्या हुआ था इंडिया में, है ना, क्योंकि बहुत बड़ा एक आया था, महामारी आया था, स्पेनिश फ्लू आया था, उस दौरान बहुत सारी जनसंख्या में कमी हुई थी, तो डेफिनेटली छत्तीसगढ़ राज्य में जूता नहीं था, तो यहां पर भी आपकी डेफिनेटली ग्रोथ जो है थोड़ी डाउन देखने को मिली। और इस प्रकार से यहां पर स्थिर ग्रोथ यानी कि कांस्टेंट ग्रोथ या स्थिर अवधि का यह जो दौर है वो रहा था। 21 से इक्यावन तक जो है एक आपको गति देखने को मिला, मतलब यहां पर आपको एक विशेष रूप से हम कह सकते हैं कि 1921 से इक्यावन तक यहां पर आपको ग्रोथ देखने को मिला था। ये स्लो ग्रोथ आप कह सकते हैं, बट या कांस्टेंट ग्रोथ कह सकते हैं। कांस्टेंट और कांस्टेंट ग्रोथ दोनों में अंतर है बेटा, याद रखना। कांस्टेंट एंड कांस्टेंट ग्रोथ यानी कि एक स्पीड से लगातार ये ग्रोथ हो रहा था। कांस्टेंट का मतलब क्या है, ध्यान से समझना। जैसे मेरी सैलरी पहले तीस हजार थी, उसके बाद मेरी सैलरी पैंतीस हो गई और वापस तीस हो गई, मतलब मैं तीस से पैंतीस के बाद वापस तीस में आ गया, ना मैं बढ़ा ना मैं कम हुआ। जैसे आप कहते हैं ना कि एक व्यक्ति जो है पूर्व दिशा में चला, दो किलोमीटर चलने के बाद ये ये किधर चला, एक किलोमीटर ये इस दिशा में चला, फिर वापस ये दो किलोमीटर चला, अब बताइए मैं कितने दूर हूं, या वापस फिर वन किलोमीटर यहां पर आ गया। तो मेरा जो मूवमेंट है डिस्प्लेसमेंट में तो हुआ ही नहीं है, मैं यहां चला, इधर गया, इधर गया, फिर वापस यहां पर आ गया। तो वही कहानी आपकी पहले वाले में थी। दूसरे वाले में क्या थी कि मैं हर मिनट में दो दो किलोमीटर में आगे चल रहा हूं, मैं यहां पर भी टू, यहां पर भी टू, यहां पर भी टू, मतलब मैं फिक्स गति से मैं आगे बढ़ रहा हूं। ठीक है, तो यह था कांस्टेंट ग्रोथ था। यहां पर जो हुआ था ये बहुत बड़ा ग्रोथ हुआ था, मतलब हम कह सकते हैं इसको बोलते हैं प्रस्फुटन। प्रस्फुटन बोले तो सर इसको हम क्या कह सकते हैं, इसको हम बोलते हैं कांस्टेंट, सॉरी इसको हम बोलते हैं पॉपुलेशन बस्ट।
पॉपुलेशन बस बहुत ज्यादा यहां पे जनसंख्या वृद्धि, और यहां पर जो था वो स्लो ग्रोथ था, अब ग्रोथ जो है वो स्लो हो चुका था, स्लो ग्रोथ यानी कि धीमी वृद्धि, वृद्धि हो तो रही है या हो तो रही थी लेकिन धीमी हो रही थी। आप कैसे जस्टिफाई करेंगे? आप ऐसे जस्टिफाई करना कि भाई पहले जो है हम जनसंख्या वृद्धि में 22% ग्रोथ रेट था, दशकीय वृद्धि दर, फिर यहां से कितना हो गया, लगभग 17.7 हो गया, ये कम हुआ 5%, ऐसे धीरे धीरे अब संभावित है ये लगभग 10% तक ग्रोथ रेट तक आपको यहां पर देखने को मिलेगा। इसमें चाहे तो आप जिलों के नाम बता देना कि भाई बलौदा बाजार है, आपकी कबीरधाम है, ये जो जिले थे ये उच्च वृद्धि वाले जिले थे, और नीचे जो कुछ जो जिले थे साउथ के जो जिले आपको देखने को मिलेंगे, है ना, यानी कि जो ट्राइबल एरिया वाले जो जिले थे वो आपको लो यानी कि कम वृद्धि वाले जिले आपको देखने को मिलेंगे। तो बीच बीच में आप अपने आंसर के साथ साथ इस प्रकार से जो है वैल्यू एडिशंस करते चलें। ये आपने यहां पर बता दी। तो इस प्रकार से हमारे पास ग्रोथ का जो ट्रेंड है या पैटर्न जो है वो आपको देखने को मिला। जैसे क्वेश्चन का पैटर्न या ट्रेंड आपको पूछा जाता है ना, वैसे ये भी आपको पूछ रहा है जो ट्रेंड या फिर पैटर्न की जो बात करें, तो ये चीज आपने यहां पर बता दी। अब हम चलते हैं दूसरा जो सेकंड वाला है। सेकंड वाला क्या कह रहा है यहां पर? सेकंड वाला है जो कहता है कि भाई ग्रोथ तो आपने बता दिए, कारण क्या क्या वो कारण थे, क्या क्या वो रीजन थे। और मैं फिर से कहूंगा, आपसे फिर से आग्रह करूंगा, क्योंकि भाई आप जो पढ़ रहे हो ना सिर्फ सीजी पढ़ोगे आप, तो पूरा चीजें आपने पढ़नी है। Mains आप देने जाएंगे तो आपको दोनों चीजें कवर करनी है, तो इस प्रकार से आप कंबाइंड रूप में आप याद रखिएगा रीजन क्या क्या उसके कारण थे। तो जनसंख्या वृद्धि के कारणों को ही यहां पर आपने लिखनी कि क्यों जनसंख्या वृद्धि हुई। तो सबसे पहले देखिए भाई, किसी क्षेत्र की जनसंख्या को प्रभावित करने वाले कारकों में दो का, तीन कारक होते हैं, जन्म दर, मृत्यु दर और आपका प्रवास। प्रवास को आप एक पल के लिए आप इग्नोर भी कर दो, क्योंकि कुछ लोग छत्तीसगढ़ से गए और कुछ लोग छत्तीसगढ़ में आए, तो इस प्रकार से लगभग बैलेंस हो गया, उसको हम ज्यादा बड़े स्तर पर नहीं देखते। हम देखते हैं जन्म दर। तो आपको बताना है कि जन्म दर में क्या हुआ बेटा, ये ग्रोथ हो गया, जन्म दर में वृद्धि हुई, और मृत्यु दर में क्या हो गया, मृत्यु दर जो है उसमें कमी हुई। क्यों कमी हुई सर, मृत्यु दर में क्यों कमी हुई? क्योंकि स्वास्थ्य सुविधाओं का विकास हो गया था। दोनों का कारण क्या है? डेवलपमेंट ऑफ हेल्थ फैसिलिटीज, यानी कि स्वास्थ्य सुविधाओं का विकास। जी हां बिल्कुल, स्वास्थ्य सुविधाएं बढ़ गए तो हमने क्या करा, अब जो है जन्म दर यानी कि बच्चे ज्यादा पैदा होने लगे, बल्कि मरने जो है यानी कि मृत्यु दर जो है वो आपका डेफिनेटली कम हो गया। फिर यहां पर आपको बताना है कि पुत्र चाह क्या होता था, मतलब इनको बॉयज चाहिए लोगों को और बच्चे चाहिए, इसका मतलब, मतलब बॉयज चाहिए इसका मतलब क्या है, जैसे अगर तीन बेटियां हैं तो तब तक वो बच्चे पैदा करते रहेंगे जब तक कि उनके कोई लड़का ना हो जाए, है ना। मतलब इनको क्या चाहिए, they want सन। तो एक प्रकार से रूढ़िवादिता हुई है, यानी कि ऑर्थोडॉक्स ये विचारधारा ने, रूढ़िवादिता ने अधिक बच्चा पैदा करने के लिए क्या किया, ये जोर दिया। चौथा जो है वो फैमिली प्लानिंग नहीं कर पाए हम, इस पर ध्यान नहीं गया लोगों का। परिवार नियोजन, इसका मतलब सर परिवार नियोजन का मतलब होता है अगर तीन बच्चे और तीनों लड़के तो भी करो रे, बच्चे पैदा करो। क्यों कर रहे हैं बच्चे पैदा भाई, बड़ा होगा बच्चा तो कमाएगा खाएगा एंड ऑल, ये सारी चीजें करेगा, तो करो जो मर्जी करो, आप बच्चे पैदा करो एंड ऑल, ठीक है। तो परिवार नियोजन ना कर पाना ये भी हमारे लिए क्या हो गया, एक समस्या हो गया। तो ये जो चीजें हैं ये हमारे लिए दुखदाई हो गई थी, ये हमारे लिए बहुत ज्यादा प्रॉब्लमेटिक हो गया था। आगे हम देखते हैं नंबर फोर के बाद नंबर फाइव, और क्या वो कारण थे जिन्होंने जनसंख्या वृद्धि को क्या किया, प्रोत्साहित किया, जनसंख्या वृद्धि को बढ़ाने में हेल्पफुल करा। ये सारे कारणों के अलावा अगर हम यहां पर देखते हैं तो पहले तो हमने जन्म दर बढ़ा दिया, जीवन प्रत्याशा हमारी बढ़ गई, मृत्यु दर जो है वो, स्वास्थ्य सुविधाओं का थोड़ा विकास हुआ पहले की तुलना में, पुत्र चाह जो हुआ, फैमिली प्लानिंग, परिवार नियोजन हम ना कर पाए, अशिक्षा, अशिक्षा यानी कि लिटरेसी लेवल भी हमारा क्या है बेटा, कम है। और एक चीज आप देखिएगा, राष्ट्रीय स्तर पर हम जो है शिक्षा के मामले में कम है, इसलिए हम जो है पॉपुलेशन ग्रोथ में भी ज्यादा हैं। सर अशिक्षा कैसे कारण हो सकता है? अशिक्षित जो होते हैं ना वो खाली देखिए जब विवाह हो जाता है उसके बाद उनको इस चीज का मतलब नहीं होता कि आने वाले समय में रोजगार मिलेगा कि नहीं मिलेगा, बच्चों को होगा नहीं होगा, और वो इस प्रकार से शिक्षा के अभाव में इन आगे आने वाली प्रॉब्लम्स को, कठिनाइयों को या इन चीजों को नहीं देख पाते और इसके कारण वो लगातार बच्चे पैदा करते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण हो जाता है इसके पीछे का। फिर हम देखते हैं मनोरंजन के साधनों का अभाव। ये एक आपको मजाक लग सकता है या फिर ये चीजें आपको थोड़ी सी अजीब लग सकती, वियर्ड लग सकती, बट ये है एक प्रमुख कारण है मनोरंजन के साधन का अभाव। तो मनोरंजन ना हो पाने के कारण जो है, जो स्पाउसेस थे, पति पत्नी थे, वो इन एक्टिविटीज में अधिक शामिल होते हैं या होते थे। और इस देखिए क्योंकि ये कहानी पिछले दो तीन चार दशकों की है तो उसको हमको लेके चलना है। अभी ग्यारह बारह पंद्रह उन्नीस में क्या हो रहा है डजंट मैटर, ये दो तीन दशकों के पहले की कहानी। तो जी हाँ बिल्कुल, व्हाट्सएप ये वो दुनियादारी तो अभी आई थी, बाद में आई थी चीजें, तो लोगों को एंगेजमेंट हुआ, एंगेजमेंट कम होते थे और इस प्रकार ये भी एक कारण आपका बनता था। और साथ ही साथ हम कह सकते हैं एक और जो कारण जिसका हम कह सकते हैं कि असुरक्षित, असुरक्षित यौन संबंध। आपको ये सब कारणों को लिखना है, संकोच नहीं करना है इन चीजों को, ठीक है ना। तो असुरक्षित यौन संबंध भी, क्योंकि देखिए प्रोडक्शंस के आज नए नए तरीके हैं, बहुत सारी चीजें आज आ चुकी हैं, एडुकेटेड, हालांकि इन सब चीजों का संबंध एजुकेशन से है, बट ये भी उस समय का एक प्रमुख कारण था कि असुरक्षित यौन संबंध जो होते थे उन सभी कारणों से पॉपुलेशन जो है वो ग्रोथ हमको बहुत ज्यादा देखने को मिला और जनसंख्या वृद्धि के कारणों में ये एक प्रमुख कारण के रूप में ये सामने आए थे। अब हम चलते हैं सर एक और जो यहां पर जो पूछा गया है प्रतिफल की हम यहां पर बात करते हैं, यानी कि क्या-क्या इनकी कॉन्सिक्वेंसेस यानी कि परिणाम आपको देखने को मिले। तो प्रतिफलों की हम यहां पर चर्चा कर लेते हैं, क्या-क्या परिणाम जो है आपको यहां पर देखने को मिले। इनमें से अगर हम यहां पर बात करते हैं तो पहला जो कारण जो हम जिसमें हम विकास प्रकाश डालेंगे वो ये है कि जनसंख्या, देखिए जनसंख्या वृद्धि तो बहुत सारी चीजों में नेगेटिव कारणों के अंतर्गत गिना जाता है, तो एक आध कारण को आप डाल दो, जनसंख्या वृद्धि अधिक हुई इसलिए हमारे पास क्या हो गया, रोजगार की कमी हो गई। भाई बात है कि नहीं है? मतलब ऐसा है कि एक ठेला ऐसे एक पत्थर फेंक के मारो तो मतलब किसी न किसी पीएससी अभ्यर्थी को लगेगा, ऐसा कहा जाता है। हर कोई भाई तैयारी कर, मतलब सोचिए किसी देश का पॉपुलेशन यहां पे ढाई लाख दो लाख है, यहां पे तो ढाई लाख दो लाख पीएससी के अभ्यर्थी हैं प्रिपरेशन करने वाले, पोस्ट कितने आने हैं, डेढ़ सौ दो सौ। आप सोचिए रोजगार कितना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो अनएम्प्लॉयमेंट, रोजगार की कमी है या प्रॉब्लम है बेरोजगारी की, उल्टा लिख सकते हैं बेरोजगारी, दोनों का मतलब एक है। गरीबी में वृद्धि हुआ, गरीबी क्यों होगा भाई? एक फिक्स्ड एसेट्स है मेरे पास, दस एकड़ की जमीन है, मेरे चार बच्चे हो गए, ढाई ढाई एकड़ बच गए, फिर इनके चार बच्चे हो गए, क्या मिला फिर इनको? तो ये हो जाएगा आपका, है ना। तीसरा हम कह सकते हैं कि भूमि पर अधिक दबाव, हाई प्रेशर ऑन लैंड, तो इससे क्या होगा, अधिक दबाव से प्राकृतिक संसाधनों का अधिक दोहन हो रहा है, इसी में लिख सकते हैं प्राकृतिक संसाधनों का दोहन, साधनों का दोहन, एक्सप्लोइटेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेस, प्राकृतिक संसाधनों का क्या हो रहा है, बहुत ज्यादा दोहन हो रहा है, ठीक है। इसके अलावा स्लम यानी कि आपके जो स्लम बस्तियां बन रही हैं, ठीक है, आपके जो झगड़े हो रहे हैं, कलह हो रहा है, क्योंकि चाहिए तो विवाद की जो स्थितियां ये सब निर्मित हो रही है तो अधिक जनसंख्या के कारण हो रहा है। मतलब ये सारी की सारी चीजें they are just because of the high population, over population, लोग जो है माइग्रेट कर रहे हैं इन सब चीजों के कारण, प्रवास, क्योंकि उनको प्रॉपर अपने स्थानों पे क्या नहीं मिल पा रहा है, उनको जॉब नहीं मिल पा रहा, तो ये सब एक रीजन है, ये सब एक कारण है। तो इतनी सारी चीजें जो है आपने यहां पर लिखनी थी। ऐसे क्वेश्चन आपके छोटे क्वेश्चन में बहुत कम आते हैं, चार नंबर में भी दिए आते हैं, तो आपको इन कारणों को, इन रीजंस को दो लाइन में लिख के समेट देना है, ज्यादा डिटेलिंग नहीं करनी है। सेम यहां पर जो आपने कारण लिखे इसको भी आप, जैसे मैंने यहां पर लिखा जन्म दर, मृत्यु दर, पुत्र मोह या पुत्र की चाह, अशिक्षा, ऐसे लिख के कर देना है, आपको एक्सटेंड यहां पर नहीं करना है। सेम यहां पर जब ये चीजें आएंगी तो केवल इतने लिखने आपने छोड़ देनी है। तो चार में आएगा, अगर ऐसा कुछ आएगा तो दो में चांसेस कम है, आठ में आएगा तो हमने बता दिया, इस प्रकार से की पॉइंट में लिख सकते हैं, और पंद्रह में अगर आया तो आपने इसको विस्तार पूर्वक यहां पर इसको जमाते हुए आपको कवर करना है, ठीक है। चलिए, मेरा एक जो टॉपिक होगा वो छत्तीसगढ़ का ऐसे पर आधारित होगा। मैं चाहता हूं आप सभी से एक रिक्वेस्ट है फिर से कि आप जो है ना इस किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं छत्तीसगढ़ ऐसे में। मैं चाहता हूं मैक्सिमम वीडियो आप या मैक्सिमम टॉपिक आप यहां पर शेयर करें ताकि हम उस पर आधारित एक वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे। तो एक जो मेरा वीडियो नेक्स्ट आएगा छत्तीसगढ़ ऐसे पर आधारित होगा। आप दो से तीन दिन के अंतर्गत जब भी आप ये वीडियो देखें, कोशिश करें कि आप उसको जल्द से जल्द, शीघ्र से शीघ्र कमेंट करें। वीडियो कैसा लगा आप जरूर बताएं। आप बने रहे हमारे साथ Competition Community के साथ। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद।